Subscribe now and press the bell icon.
नमस्कार दोस्तों, Abhishek kumar Gupta YouTube channel में आपका स्वागत है। रक्त परिसंचरण का पार्ट टू बायोलॉजी का प्रश्न, जो बहुत ही अत्यंत महत्वपूर्ण क्वेश्चन दिए गए हैं, जो विभिन्न प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए सभी के लिए अत्यंत आवश्यक है। कृपया वीडियो को अंत तक जरूर देखें। लीजिए, पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, निम्नलिखित में से मानव शरीर के किस तंत्र द्वारा हार्मोन नियंत्रित होते हैं? पाँच ऑप्शन दिए गए हैं यहाँ पे। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर एक, अंतःस्रावी तंत्र। अंतःस्रावी तंत्र ऑप्शन नंबर एक। आइए ये अंतःस्रावी तंत्र क्या है इसके बारे में कुछ जानकारी लेते हैं। और ये मानव शरीर के किस तंत्र द्वारा हार्मोन नियंत्रित होता है, तो ये जान गए कि अंतःस्रावी तंत्र द्वारा हार्मोन नियंत्रित होता है। आइए अब इस हार्मोन के बारे में कुछ जानकारी लेते हैं। तो देखिए यार आप लोगों के सामने इसकी व्याख्या, व्याख्या को बार बार कहते हैं कि व्याख्या पढ़े पढ़िए तो बड़े गौर से पढ़िए। देखिए क्या है लिखा है, मानव शरीर के अंतःस्रावी तंत्र द्वारा हार्मोन स्रावित तथा नियंत्रित होते हैं। ये तो क्वेश्चन था, हो गया। हार्मोन मुख्यतः एक विशिष्ट कार्बनिक यौगिक होते हैं। अंतःस्रावी ग्रंथियों को नलिका विहीन ग्रंथियाँ भी कहते हैं। यही ग्रंथियाँ हार्मोन की स्रोत होती है। अगर क्वेश्चन पूछ दिया जाए कि हार्मोन की स्रोत वाली ग्रंथियाँ, तो नलिका विहीन ग्रंथियाँ होती है। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये रहा आप लोगों के सामने क्वेश्चन है, किस हार्मोन को मादा हार्मोन के नाम से भी जाना जाता है? चार ऑप्शन दिए गए दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, एस्ट्रोजन। मादा हार्मोन मतलब स्त्री प्रकार का हार्मोन हो गया एस्ट्रोजन। ये टेस्टोस्टेरोन, ऑक्सीटोसिन या फेमिनोजेन, ये सभी पुरुष के हार्मोन है, मतलब नर हार्मोन जिसे बोला जाता है नर हार्मोन, ये सभी पुरुष के हार्मोन में। अब ये एस्ट्रोजन हार्मोन क्या है इसके विषय में कुछ जानकारी लेते हैं। आइए देखिए, तो एस्ट्रोजन हार्मोन महिलाओं में पाया जाने वाला हार्मोन है, जबकि टेस्टोस्टेरोन पुरुष में पाया जाता है। एस्ट्रोजन को ही मादा हार्मोन के नाम से भी जाना जाता है, इसीलिए एस्ट्रोजन है वह महिलाओं में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखिए दोस्तों आप लोगों के सामने उनतीस नंबर है, सूचीबद्ध इसका मिलान करना है क्वेश्चन का। आइए करते हैं। दिया है कार्बोहाइड्रेट, तो कार्बोहाइड्रेट एक प्रकार का स्टार्च है, आप लोग जानते हैं, स्टार्च हो गया। उसके बाद एंजाइम, पेप्सिन एक एंजाइम हो गया। उसके बाद है हार्मोन, तो प्रोजेस्टेरोन अभी तुरंत बताया हार्मोन है, ठीक। उसके बाद देखिए प्रोटीन, क्रिएटिन एक प्रकार का प्रोटीन है, तो सही आंसर ऑप्शन नंबर बी।
आइए इसकी व्याख्या देख लेते हैं। ये रहा व्याख्या। व्याख्या दिया हुआ है कि स्टार्च एक पॉलीसेकेराइड कार्बोहाइड्रेट होता है और पेप्सिन नामक एंजाइम प्रोटीन के पाचन में सहायता प्रदान करता है। प्रोजेस्टेरोन नामक हार्मोन या मादा जनन ग्रंथि जैसे अंडाशय से संबंधित होता है। यह महिलाओं की स्तन ग्रंथियों की वृद्धि करता है। केराटिन नामक प्रोटीन त्वचा में विशेष रूप से बालों का तथा नाखूनों में पाया जाता है। एक बार ये क्वेश्चन फिर से देख लीजिए और इसका आंसर फिर से बोल रहा हूं। आंसर है स्टार्च एक पॉलीसेकेराइड कार्बोहाइड्रेट है। क्वेश्चन में ये आंसर है कि कार्बोहाइड्रेट स्टार्च है। पेप्सिन क्या है? तो पेप्सिन एक एंजाइम प्रोटीन के पाचन में सहायता करता है। प्रोजेस्टेरोन नामक हार्मोन मादा जनन ग्रंथि अंडाशय से संबंधित होता है। यह स्तन ग्रंथियों की वृद्धि का नियंत्रण करता है। केराटिन एक प्रकार का प्रोटीन है, त्वचा में विशेष रूप से बालों तथा नाखूनों में पाया जाता है केराटिन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये रहा क्वेश्चन। क्वेश्चन है चर्बी को हजम करने में जो पित्त द्रव सहायता प्रदान करता है वह स्रावित होता है। क्वेश्चन कह रहा है कि चर्बी जो हम खाते हैं उसे पचाने में जो पित्त द्रव सहायता करता है वह किस जगह से स्रावित होता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, जिगर से स्रावित होता है। अब ये पित्त द्रव क्या है और जिगर क्या है, ये स्रावित क्यों कर रहा है, तो देखते हैं व्याख्या में। पित्त यकृत से स्रावित होता है। यह एक हल्के पीले रंग का क्षारीय द्रव होता है। पित्त जो होता है एक हल्के तथा पीले रंग का क्षारीय द्रव है। पित्त का प्रमुख कार्य वसा का इमल्सिफिकेशन करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है अम्ल का स्वाद होता है, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, खट्टा। अब अम्ल में कौन सा अम्ल रहता है? देखिए अम्ल का स्वाद खट्टा होता है। जैसे अम्ल में हो गया साइट्रिक अम्ल, फॉर्मिक अम्ल, एसिटिक अम्ल। ये रहा क्वेश्चन आप लोगों के सामने बत्तीस नंबर। देखिए क्वेश्चन है इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राफ किस इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राफ जो यंत्र है वह किसे मापने के लिए प्रयुक्त होता है? तो इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राफ यह मस्तिष्क रोगों का निदान करता है। ऑप्शन नंबर बी हो गया। अब है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, यह हृदय रोगों के निदान करता है। उसके बाद है स्फिग्मोमैनोमीटर, यह रक्तचाप नापता है। उसके बाद हो गया स्टेथोस्कोप, यह हृदय की धड़कन सुनता है। तो इसका सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी। आइए इसकी व्याख्या देख लेते हैं। दूसरी व्याख्या, ये व्याख्या ऊपर भी दिया हुआ था कि स्टार्च एक पॉलीसेकेराइड कार्बोहाइड्रेट है, पेप्सिन नामक एंजाइम प्रोटीन के पाचन में सहायता करता है, प्रोजेस्टेरोन हार्मोन जनन ग्रंथि अंडाशय से संबंधित है, यह स्तन ग्रंथियों की वृद्धि का नियंत्रण करता है, केराटिन नामक प्रोटीन त्वचा में मुख्य रूप से बाल नाखूनों में पाया जाता है। लेकिन अभी जो ये क्वेश्चन दिखा है ये वाला, इसके बारे में कुछ सीखिए, इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राफ वाला। तो इसमें दिया है कि इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राफ मस्तिष्क रोगों का निदान करता है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ हृदय रोगों का निदान करता है, स्फिग्मोमैनोमीटर से रक्तचाप मापा जाता है तथा स्टेथोस्कोप द्वारा मानव के हृदय की धड़कन सुन सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रेडमिल टेस्ट कौन सी चिकित्सा से संबंधित है? कह रहा है कि किस रोग के निदान में मानव शरीर में ऐसा कौन सा अंग है जिसमें ट्रेडमिल टेस्ट का उपयोग किया जाता है? तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसका सही आंसर है हृदय, ऑप्शन एक। अब ये ट्रेडमिल टेस्ट हृदय की असामान्य धड़कन, हृदय को ऑक्सीजन युक्त रक्त की कमी, धमनी आदि रोग का पता लगाने का परीक्षण करता है। आइए इसकी व्याख्या भी देख लेते हैं। व्याख्या दिया हुआ है, ट्रेडमिल टेस्ट हृदय की असामान्य धड़कन, हृदय को ऑक्सीजन रक्त की कमी, धमनी के रोग, हृदय की अनियमित लभ्यता का पता लगाने का परीक्षण करने वाला ट्रेडमिल टेस्ट होता है। ट्रेडमिल टेस्ट किससे संबंधित है? हृदय से। अब ये देखिए क्वेश्चन आप लोगों के सामने आएगा, चौंतीस नंबर क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए क्वेश्चन है कि लेगरहैंस द्वीप इनमें से किन ग्रंथियों से संबंधित है? पीयूष ग्रंथि किन हार्मोनों से संबंधित है? थायराइड क्या है? एड्रिनल ग्रंथि क्या है? तो इसका सही देखिए करते हैं। लेगरहैंस द्वीप या अग्न्याशय तो इंसुलिन स्रावित करेगा, इंसुलिन, ठीक। उसके बाद देखिए पीयूष ग्रंथि यह वृद्धि हार्मोन है, पिट्यूटरी ग्लैंड। उसके बाद देखिए थायराइड ग्रंथि, तो थायराइड ग्रंथि कैल्सीटोनिन है। उसके बाद एड्रिनल ग्रंथि यह एपिनेफ्रिन है। आइए अब इसका देखते हैं कौन सा आंसर हुआ। सही आंसर ऑप्शन नंबर सी मिलान हो गया। व्याख्या भी समझते हैं इससे। देखिए व्याख्या, व्याख्या भी वही दिया कि लेगरहैंस द्वीप से इंसुलिन हार्मोन का स्राव होता है, पीयूष ग्रंथि से वृद्धि हार्मोन का स्राव होता है, थायराइड ग्रंथि से कैल्सीटोनिन हार्मोन और एड्रिनल ग्रंथि से एपिनेफ्रिन हार्मोन का स्राव हो जाता है।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, वृद्धि हार्मोन का स्रावन किसके द्वारा होता है? तो वृद्धि हार्मोन का एक दूसरा नाम सोमेटोट्रोपिक हार्मोन भी है। आप लोगों को पता होगा कि वृद्धि हार्मोन का स्रवण किसके द्वारा होता है, तो इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, वृद्धि हार्मोन का स्रवण पिट्यूटरी ग्लैंड द्वारा होता है, ग्रंथि। अब इस ग्रंथि के बारे में कुछ जानते हैं तो देखिए, वृद्धि हार्मोन सोमेटोट्रोपिक हार्मोन का स्रवण पीयूष ग्रंथि या पिट्यूटरी ग्लैंड द्वारा होता है। पीयूष ग्रंथि सभी ग्रंथियों की नियंत्रक ग्रंथि है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है इंसुलिन के उपापचय को नियंत्रित करता है। क्वेश्चन कह रहा है कि इंसुलिन किसके उपापचय को नियंत्रित करता है, तो इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर एक, इंसुलिन शर्कराओं के उपापचय को नियंत्रित करता है। अब ये इंसुलिन कहां से स्रावित होता है ये भी देख लेते हैं। ये रहा आप लोगों के सामने, देखिए इंसुलिन जो कि अग्न्याशय से स्थित लेगरहैंस की द्वीपिकाओं से स्रावित होता है, शर्कराओं के उपापचय को नियंत्रित करता है। क्वेश्चन एक से दो बन गया। देखिए कैसे, इंसुलिन किससे स्रावित होता है? अग्न्याशय में स्थित लेगरहैंस की द्वीपिका से। शर्कराओं के उपापचय को कौन नियंत्रित करता है? शर्कराओं के उपापचय को कौन नियंत्रित करता है? इंसुलिन। ठीक है, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये रहा, आर एच कारक एक शब्द है जिसे हम डैश के संबंध में सुनते हैं, तो इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, रक्ताधान। आइए इसकी व्याख्या देखते हैं। इस प्रकार है व्याख्या, रक्त समूह की खोज वर्ष 1901 में ऑस्ट्रेलियाई मूल के अमेरिकी जैव वैज्ञानिक कार्ल लैंडस्टीनर ने की थी। ठीक है, क्वेश्चन देखिए दो तीन टा यहां से बन रहा है कि रक्त समूह की खोज कब हुई, तो आंसर 1901। खोज करने वाले वैज्ञानिक कहाँ थे? ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासी अमेरिकी जीव वैज्ञानिक। किसने खोज की थी? कार्ल लैंडस्टीनर ने। कार्ल लैंडस्टीनर को इसकी खोज के लिए किस वर्ष नोबेल पुरस्कार दिया गया था? 1930। कार्ल लैंडस्टीनर किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार जीते थे? चिकित्सा के क्षेत्र में। आर एच एक एंटीजन है जो आरबीसी में पाया जाता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मनुष्य का समान रक्तचाप कितना होता है? तो 120 बटे अस्सी एम एम एच जी होता है। अब ये रक्तचाप क्या है इसके बारे में डिटेल से जानते हैं कि 120 बटे अस्सी ही क्यों होता है। तो मनुष्य का रक्तचाप सामान्यतया 120 बटे अस्सी मिलीमीटर मरकरी माना जाता है।
रक्तचाप की दो मापें प्रयोग में आती है। पहली माप ऊपरी माप। ऊपरी माप को हम लोग अपने साधारण भाषा में नहीं बल्कि वैज्ञानिक भाषा में सिस्टोलिक कहते हैं, जो 120 मिमी के बराबर होता है, जिसे रक्तचाप भी कहते हैं। यह वह दबाव है जिसके द्वारा हृदय रक्त को धमनियों में फैलता है, ठीक। और निचली सतह जो इसकी होती है वह 80 मिमी की होती है और इसे डायस्टोलिक कहते हैं। यह वह दबाव होता है जिसके अंतर्गत रक्त दो हृदय संकुचनों के मध्यांतर समय में धमनियों में बहता है। रक्तचाप को नाड़ी दबांतर मापी से मापा जाता है। तो इसका पहला क्वेश्चन हो गया, ये एक सौ बीस बटे अस्सी एम एम जी होता है, सिस्टोलिक 120, डायस्टोलिक 80, धमनियों में फैलाता है जिसके दबाव में हृदय संकुचन होता है और रक्तचाप दबांतर मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये रहा क्वेश्चन कि हीमोग्लोबिन में उपस्थित होता है। आपका सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी, आयरन, लोहा जिसे बोलते हैं, एफ ई, ई लोहा हो गया। इसकी व्याख्या देख लेते हैं। हीमोग्लोबिन में पायरफायरिन नामक आयरन पाया जाता है। उसके केंद्रक में एक लौह का परमाणु होता है तथा शरीर में यह गैसों के परिवहन का कार्य करता है। हीमोग्लोबिन में पारफायरिन नामक आयरन पाया जाता है। क्वेश्चन ये बन सकता है कि हीमोग्लोबिन में आयरन का कौन सा प्रकार? पारफायरिन। उसके केंद्रक में एक लौह परमाणु होता है तथा शरीर में यह गैसों के परिवहन का कार्य करता है। क्वेश्चन है हीमोग्लोबिन पाया जाता है, तो सही आंसर आरबीसी। अब ये आरबीसी क्या है तो देखते हैं। हीमोग्लोबिन एक लौह संपन्न प्रोटीन होता है जो ऑक्सीजन का वहन करता है और रक्त को लाल रंग प्रदान करता है। क्वेश्चन बन गया कि रक्त को लाल रंग प्रदान करता है हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन एक लौह संपन्न प्रोटीन होता है। हीमोग्लोबिन आरबीसी में पाया जाता है। यही था अभी क्वेश्चन कि हीमोग्लोबिन किसमें पाया जाता है, आरबीसी में। ये देखिए क्वेश्चन है कि लाल रुधिर कणिका किसमें बनती है। चार ऑप्शन दिए गए दोस्तों। क्वेश्चन है लाल रुधिर कणिका किसमें बनती है, तो इसका सही आंसर है अस्थि मज्जा। ऑप्शन नंबर बी में अस्थि मज्जा। अब ये लाल रुधिर कणिका वयस्क में कैसे होती है, वृद्ध में कैसे होती है, दे, देखते हैं इसको, आइए देखते हैं इसे। तो वयस्क प्राणी में लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण बड़ी हड्डियों की अस्थि मज्जा में संपन्न होता है। वयस्क प्राणी में लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण बड़ी हड्डियों की अस्थि मज्जा में संपन्न होता है। आरबीसी का निर्माण करने वाले ऊतक को यहाँ पे देखिए इरिथ्रोपोइटिक भी कहते हैं, इरिथ्रोपोइटिक ऊतक भी कहा जाता है। क्वेश्चन बन गया कि आरबीसी का निर्माण करने वाले ऊतक को इरिथ्रोपोइटिक ऊतक भी कहा जाता है।
ये देखिए आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है लाल रक्त कणिकाएं आरबीसी का आकार होता है। तो चार ऑप्शन दिए गए दोस्तों। वास्तव में लाल रक्त कणिकाओं का आकार जो होता है वो वास्तव में उभयावतल होता है।
दिया बना दे।
लाल रक्त कणिका वास्तव में उभयावतल होता है।
बढ़िया जलाइए ना यार।
देखिए
नौ दिया जला दिए नौ। एक मेरियन के नाम पे, एक सुदर्शन के नाम पे, एक अपने नाम पे।
ठीक, तो इसमें आंसर हो गया नन ऑफ दीज. आपको आंसर लिख दिए। अब ये कणिका क्या होती है लाल रक्त कणिका, तो देखिए यहाँ पे देखते हैं। क्वेश्चन दिया है कि लाल रक्त कणिकाओं का आकार होता है, व्याख्या इसकी पढ़ते हैं। लाल रुधिराणु केवल कशेरुकी जंतुओं में पाए जाते हैं। कशेरुकी जंतु एक होता है, एक अकशेरुकी जंतु। तो स्तनधारियों के लाल रुधिराणु उभयावतल होते हैं। आंसर आपका मिल गया कि स्तनधारियों के रुधिराणु उभयावतल होते हैं, इनमें केंद्रक नहीं पाया जाता है। तो अपवाद भी आ जाता है, कुछ कुछ जानवर देखिए जो अपवाद है, ऊंट तथा लामा ऐसे स्तनधारी हैं जिनकी लाल रक्त कणिकाओं में केंद्रक पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए, तैतालीस नंबर देखिए क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा मानव रक्त का घटक नहीं है? चार ऑप्शन दिए गए आप लोगों के सामने, इसका सही आंसर है, क्वेश्चन उससे पहले एक बार पढ़ रहा हूं, कौन सा मानव रक्त का घटक नहीं है? तो डीएनए मानव रक्त का घटक नहीं है। वो कैसे नहीं है देखते हैं। देखिए मानव के रक्त में पाए जाने वाले घटक में प्लाज्मा, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी तथा रुधिर प्लेटलेट्स शामिल है, जबकि डीएनए एक अनुवांशिक पदार्थ है जो कोशिका में पाया जाता है। प्लाज्मा, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, रुधिर प्लेटलेट्स रक्त में पाए जाते हैं, जबकि डीएनए एक अनुवांशिक पदार्थ है जो कोशिका में पाया जाता है। ये रहा आप लोगों के सामने नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए मानव शरीर में रक्त के निर्माण का स्थान है, इससे पहले इसका आंसर हो चुका है। फिर से देखिए कि मानव शरीर में रक्त के निर्माण का स्थान वास्तव में अस्थि मज्जा है। ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर। फिर से इसके बारे में अस्थि मज्जा के बारे में कुछ डिटेल जान लेते हैं, जानकारी। देखिए तो मानव शरीर में रक्त का निर्माण अस्थि मज्जा में होता है। मानव शरीर में रक्त की मात्रा उसके शरीर के भार का लगभग सात प्रतिशत होता है। देखिए ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन गया कि मानव शरीर में रक्त की मात्रा उसके शरीर के भार का कितना प्रतिशत होता है? सात।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है वयस्क मानव में रुधिर की रचना किसके द्वारा की जाती है? एक ही क्वेश्चन है, उसी को ही लगातार उल्टा उल्टा के पूछा जा रहा है, हड़बड़ाना नहीं है। देखिए वही आंसर होगा कि वयस्क मानव में रुधिर की रचना किसके द्वारा की जाती है। सही आंसर हो गया आपका लाल अस्थि मज्जा द्वारा, ऑप्शन नंबर सी सही है। आइए इसके बारे में कुछ जानकारी ले लेते हैं लाल अस्थि मज्जा के बारे में। तो ये रहा आप लोगों के सामने, पढ़ के सुना रहा हूं। देखिए, अस्थि के मध्य में मज्जा गुहा होती है जिसमें अस्थि मज्जा उपस्थित होता है। क्वेश्चन यहां भी बन गया कि मज्जा गुहा में अस्थि मज्जा उपस्थित होता है, उसके मध्य में मज्जा पीली तथा किनारों पर लाल होती है। लाल मज्जा में लाल रक्त कणिकाओं, कणिकामय श्वेताणु एवं श्वे रुधिर पट्टिकाओं का निर्माण होता है। आइए देखते हैं, क्वेश्चन है कि मानव शरीर के भीतर खून निम्न की उपस्थिति के कारण नहीं जमता है। फिर से एक बार क्वेश्चन पढ़ रहा हूं। क्वेश्चन है मानव शरीर के भीतर खून ब्लड निम्न की उपस्थिति के कारण नहीं जमता है। तो इसका सही आंसर हो गया हिपेरिन की उपस्थिति के कारण नहीं जमता है। अब क्यों नहीं जमता हिपेरिन की उपस्थिति के कारण, देखते हैं उसको भी। आइए देखिए व्याख्या में दिया है, सामान्यतया मानव शरीर के भीतर रक्त का थक्का नहीं बनता क्योंकि रक्त में हिपेरिन नामक पदार्थ विद्यमान रहता है। आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये रहा आप लोगों के सामने क्वेश्चन, थोड़ा सा चेंज है। क्वेश्चन है रक्त को जमाने में कौन सा प्रोटीन उपयोग में आता है? चार ऑप्शन आप लोगों के सामने दिए गए। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक, रक्त को जमाने में उपयुक्त प्रोटीन में फाइब्रिनोजन का उपयोग होता है। ऑप्शन नंबर एक, मानव शरीर में रक्त को जमाने में फाइब्रिनोजन नामक प्रोटीन का उपयोग होता है, उपयोग होता है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हीमोग्लोबिन और क्रोमेटिन के निर्माण के लिए आवश्यक खनिज लवण है। हीमोग्लोबिन और क्रोमेटिन के निर्माण के लिए आवश्यक खनिज लवण लौह होता है, लोहा, ऑप्शन नंबर सी। अब ये कितना प्रतिशत होता है देखते हैं। व्याख्या है, हीमोग्लोबिन और क्रोमेटिन के निर्माण के लिए लौह आवश्यक खनिज लवण है। इसकी कमी से रक्ताल्पता हो जाती है। लोहे का अभिशोषण केवल 10% ही होता है।
क्वेश्चन है अगला, रुधिराणु का कितना प्रतिशत लाल रक्त कणिकाएँ होती है? तो इसका सही आंसर है दोस्तों, क्वेश्चन कह रहा है कि रुधिराणु का कितना प्रतिशत लाल रक्त कणिका होती है, तो सही आंसर नब्बे प्रतिशत, ऑप्शन नंबर सी। अब ये रुधिराणु क्या होता है देखते हैं। ये रहा व्याख्या। मानव शरीर में रुधिराणुओं का लगभग 40 से निन्यानवे पॉइंट नाइन प्रतिशत भाग लाल रक्त कणिका होती है। रक्त में लाल रंग हीम के कारण होता है। लाल रक्त कण प्रत्येक श्वेत रुधिराणु कणिकाओं पर 600 गुना होता है। रक्त में श्वेत रुधिर कणिकाओं और लाल रुधिर कणिकाओं का अनुपात लगभग एक अनुपात छह सौ होता है। ठीक, उसके बाद अगला क्वेश्चन, सामान्य व्यक्ति में 100 मिलीलीटर रक्त में कोलेस्ट्रॉल स्तर किसके बीच रहता है? क्वेश्चन कह रहा है कोई भी व्यक्ति जो सामान्य मानव है उसमें 100 मिलीलीटर रक्त में कोलेस्ट्रॉल स्तर किसके बीच रहता है? तो इसका सही आंसर हो गया 100 से 150 मिलीग्राम के बीच, ऑप्शन नंबर सी। देखते हैं कैसे। तो सामान्य व्यक्ति में प्रति 100 मिलीलीटर रक्त में 100 से 150 मिलीग्राम तक कोलेस्ट्रॉल होता है। इससे अधिक कोलेस्ट्रॉल होने पर हृदय की बीमारी होने की अधिक संभावना मनुष्य में बढ़ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन आ गया कि हृदय का काम क्या है, हार्ट का काम क्या है? तो चार ऑप्शन दिए गए, इसका सही आंसर क्या होगा? तो वास्तव में हृदय का कार्य रुधिर को शरीर के विभिन्न अंगों में पंप करना है, ऑप्शन नंबर डी। व्याख्या देख लेते हैं। हृदय शरीर में विभिन्न अंगों को शुद्ध रुधिर पंप करता है। यह रुधिर परिसंचरण तंत्र का केंद्रीय भाग होता है। मानव शरीर में हृदय रक्त को शुद्धिकरण के लिए भी फेफड़े श्वास अंगों के पंप करता है। ये रहा क्वेश्चन आरआरबी कलकत्ता ए ए परीक्षा में पूछा गया है। देखिए क्वेश्चन, एल्कोहल शरीर में पहुंचकर निम्नलिखित प्रभाव दिखाता है। तो एल्कोहल शरीर में पहुंचकर वास्तव में हमारे अंदर की संवेदनशीलता को कम कर देता है। अब ये कैसे कम करता है, देखते हैं कि अल्कोहल में वास्तव में होता क्या है। तो अल्कोहल साइकोट्रिक ड्रग्स होता है एक प्रकार का। अल्कोहल एक प्रकार का साइकोटिक ड्रग होता है जिसका शरीर पर डिप्रेसेंट प्रभाव होता है, जिस कारण शरीर की संवेदनशीलता कम हो जाती है।
एल्कोहल साइकोट्रिक ड्रग होता है जिसका शरीर पर डिप्रेसेंट प्रभाव होता है, जिस कारण शरीर की संवेदनशीलता कम हो जाती है। समझिए समझिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा हार्मोन नहीं है? तो चार ऑप्शन दिए गए दोस्तों, इसका सही आंसर आप लोगों के सामने है, हीमोग्लोबिन हार्मोन नहीं है। हार्मोन में देखिए इंसुलिन, एड्रीनिल, एड्रीनलिन, थायरोक्सिन, ये तीनों हार्मोन है जो क्रमशः पेनक्रियाज, एड्रिनल तथा थायराइड ग्रंथि से स्रावित होता है, जबकि हीमोग्लोबिन रक्त में पाया जाने वाला एक पदार्थ होता है। क्वेश्चन है, मानव के हृदय में कितने वॉल्व होते हैं? तो इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर एक, मानव के हृदय में चार वॉल्व होते हैं। वे वॉल्व कौन कौन होते हैं, उस चारों वॉल्व का नाम जान लीजिए, देख लीजिए। <clears throat> यही है, मानव के हृदय में चार प्रकार के वॉल्व होते हैं, tricuspid valve, pulmonary valve, mitral valve, aortic valve. उम्मीद करता हूं वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और कमेंट जरूर करें, वीडियो को अंत तक जरूर देखें। जय माता दी और अपने घरों में बने रहें।